नमस्कार दोस्ती दोस्ती अगर आप तेलंगाना से हैं या फिर आप तेलंगाना के आसपास के स्थान से हैं तो आपको पता होना चाहिए कि अपने तेलंगाना में कौन कौन सी भाषाएं बोली जाती हैं। अगर आप इसके बारे में नहीं जानते हैं तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि तेलंगाना में कौन कौन सी भाषाएं ऐसी हैं जो कि बोली जाती हैं। मगर उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्त, तेलंगाना जो 2014 में आंध्र प्रदेश से अलग हुआ और एक नया राज्य बनाया था। दरअसल तेलंगाना का गठन 2 जून 2014 को हुआ था। हैदराबाद इस राज्य की राजधानी है। अगर हम तेलंगाना की भाषाओं के बारे में बात करें तो यहाँ पर कई तरह की भाषाएं बोली जाती हैं, जैसे कि नंबर वन तेलुगु। दोस्तों, तेलंगाना में तेलुगु भाषा को बोला जाता है, जिसका नाम आपने कई बार सुना होगा। मगर आपको बता देते हैं कि तेलुगु भाषा कई राज्यों में बोली जाती है, जिनमें से तेलंगाना भी एक होता है। दरअसल तेलुगु तेलंगाना की आधिकारिक भाषा है और यह भाषा राज्य के 76 परसेंट लोगों के द्वारा बोली जाती है। नंबर टू उर्दू। दोस्तों, उर्दू भाषा को हमेशा से मुस्लिम समुदाय के लोगों के साथ जोड़ी जाती है और आपको बता देते हैं कि उर्दू तेलंगाना में बोली जाने वाली दूसरी सबसे लोकप्रिय भाषा है। दरअसल यह राज्य के 12 परसेंट लोगों के द्वारा बोली जाने वाली एक भाषा है। नंबर थ्री हिंदी। हिंदी भाषा की बात करें तो यह वही है जिसमें आप वीडियो को देख रहे हैं और यह हिंदी भाषा तेलंगाना में बोली जाने वाली तीसरी सबसे लोकप्रिय भाषा है। इसके अलावा तेलंगाना में अन्य भाषाएं भी बोली जाती हैं, जैसे कि मराठी, कन्नड़, गोंडी और लंबाड़ी। तो इस तरह से दोस्तों तेलंगाना की भाषाएं होती हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करते हैं कि तेलंगाना की आधिकारिक भाषा या फिर राजभाषा कौन सी है तो वह कुछ इस तरह से है। दोस्तों तेलंगाना में कई तरह की भाषाएं बोली जाती हैं जिनके बारे में आपने अभी जाना है, मगर आपको बता देते हैं कि इन भाषाओं में से एक या फिर दो को ही असल में अधिकार दिया जाता है, यानी आधिकारिक रूप से माना जाता है, जिनमें से पहले तेलुगु भाषा होती है। यानी दोस्तों तेलुगु भाषा अपने तेलंगाना की राजभाषा है और ये आपको पता होना चाहिए। दूसरा कि तेलंगाना की आधिकारिक भाषा की बात करें तो ये तेलुगु होती है और इसके अलावा उर्दू को भी आधिकारिक भाषा के रूप में जाना जाता है। तो इस तरह से दोस्तों तेलंगाना की आधिकारिक भाषा या फिर राजभाषा की बात करें तो वह तेलुगु और उर्दू होती है। इसके अलावा दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर आपने जाना कि तेलंगाना में तेलुगु, उर्दू, हिंदी, मराठी, कन्नड़, गोंडी और लंबाड़ी भाषाएं बोली जाती हैं। अगर आपको जानकारी उपयोगी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।